हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आज एक नए वीडियो में। अभी हमने लास्ट दो दिन में squares निकालना सीखे थे वन से लेके वन थाउजेंड तक। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे SQUARE ROOT निकालना, लेकिन सिर्फ और सिर्फ किसके, परफेक्ट नंबर के, जो कि बड़ी ही आसान सी ट्रिक होती है। और ये सात सेकंड बहुत ज़्यादा लिख दिया है गलती से, ये जो है मात्र दो सेकंड से तीन सेकंड के अंदर निकल जाते हैं, ठीक है। लेकिन करना क्या पड़ेगी, रेगुलर प्रैक्टिस। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आपको मिनिमम थर्टी तक के squares याद होने चाहिए। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, प्रॉपरली स्क्रीन आपको विजी-, विजिबल हो रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखिए आपको क्या करना है, आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, वन से लेकर टेन तक जितने भी squares होते हैं इनकी यूनिट डिजिट क्या है, इसकी क्या है वन, इधर फोर, इधर थ्री, नहीं नाइन, इधर क्या है सिक्स, इधर क्या है फाइव, ओके, इधर क्या है सिक्स, इधर क्या है नाइन, इधर क्या है फोर, इधर क्या है वन, इधर क्या है ज़ीरो। तो अगर आप देखोगे तो ज़ीरो को और फाइव को अगर आप छोड़ दो तो बाकी सारे नंबर रिपीट हो रहे हैं। देखो कैसे, ये देखो वन फोर नाइन और सिक्स, और अब इनके पेयर्स भी देखो, देखो फोर और सिक्स का जो होता है वो देखो सिक्स होता है, तो चार और छः दस, तीन और सात का जो होता है वो क्या होता है नौ होता है, ये भी क्या हो जाएंगे दस, दो और आठ का भी क्या होता है दस, एक और नौ का भी क्या होता है दस। तो कहने का मतलब है कि इनको प्लस करने पे क्या आता है टेन आता है। आपको इनकी यूनिट डिजिट याद रखनी है। अगर वन आ रहा है तो उसके लास्ट में वन भी आ सकता है, नाइन भी आ सकता है। अगर एट आ रहा है तो सिक्सटी फोर भी हो सकता है, एट मतलब फोर आ रहा है तो एट भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, इस टाइप से। आई थिंक समझ में आया होगा आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें फोर जीरो नाइन सिक्स का SQUARE निकालना है, हमें दो पार्ट में डिवाइड करना है, लास्ट टू डिजिट और उसके बाद की डिजिट। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा आपको। अब देखो यहाँ पर क्या दे रखा है, सिक्स दे रखा है। सिक्स की अगर हम बात करें तो सिक्स दो उसमें आता है, ठीक है, एक तो फोर के इसमें आता है और एक सिक्स के इसमें आता है। हमको पता है फोर का SQUARE सिक्सटीन होता है और सिक्स का SQUARE भी क्या होता है सिक्सटीन होता है। तो अगर आप दोनों जगह चेक करोगे तो क्या हो रहा है, सिक्स सिक्स आ रहा है, ओके। अब देखो दोनों जगह आप चेक करोगे सिक्स सिक्स आ रहा है तो फोर भी आ सकता है और सिक्स भी आ सकता है, तो मतलब एक जगह पर तो या तो फोर और सिक्स। अब चालीस की अगर हम बात करें तो चालीस से कम किसका SQUARE आता है या चालीस किसके SQUARE के बीच में आता है, तो सर छः और सात के SQUARE के बीच में आता है। कैसे, देखो सिक्स का SQUARE थर्टी सिक्स होता है, सेवन का SQUARE फोर्टी नाइन होता है। हमें हमेशा कम वाला लिखना है। कौन सा लिखना है? कम वाला। तो छः से छः हो गया यहाँ पर। अब बात यह है कि आंसर सिक्सटी फोर होगा या सिक्सटी सिक्स होगा, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिक्स का सेवन में मल्टीप्लाई करना है। सिक्स सेवन से कितना होता है? Forty two. अब देखो ये जो संख्या फोर्टी टू से क्या है? कम है, तो आंसर भी कौन सा होगा? कम वाला। समझ में आया कि नहीं आया? कोई बात नहीं, अगर नहीं आया तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, समझ में आ जाएगा। प्रोसेस से धीरे धीरे समझ में आएगी, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। चलिए सेवन टू टू फाइव, दो का पेयर बनाया, फिर दो का पेयर बनाया, लास्ट में फाइव आ रहा है, मतलब पक्का हो गया फाइव ही होगा। क्लियर? कोई डाउट अभी इसमें? चलो, क्योंकि पाँच का SQUARE क्या होता है? पच्चीस होता है, तो लास्ट में फाइव आता है। सेवेंटी टू से कम किसका SQUARE आता है? तो सेवेंटी टू से कम सर हमको पता है एट का SQUARE आता है, ठीक है। तो ये तो डायरेक्ट ही आंसर पता लग गया, इसमें कोई टेंशन वाली बात ही नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। वन फाइव टू वन, देखो यहाँ क्या आ रहा है? वन। अब वन एक तो वन केस में आता है और एक नाइन केस में आता है, क्योंकि वन का SQUARE वन होता है, नाइन का SQUARE एट्टी वन होता है, तो दोनों के लास्ट में वन आता है। दूसरा पंद्रह से कम किसका SQUARE आता है? तो सर पंद्रह से कम जो SQUARE आता है वो आता है तीन का, ठीक। तो वन आएगा नाइन, इसका पता करने का तरीका क्या है? थ्री के बाद क्या आता है? फोर, थ्री फोर से कितना हो जाएगा? ट्वेल्व। ट्वेल्व से ज़्यादा है या कम है? पंद्रह ज़्यादा है, तो फिर बाद वाला हो जाएगा, ज़्यादा वाला थर्टी नाइन। क्लियर? मेरे आप समझ में आया होगा। अगला नंबर देखिए eight six four nine, nine की बात करते हैं अगर अपन, तो नाइन एक थ्री के इसमें आता है, एक सेवन के इसमें आता है, क्योंकि हमको पता है थ्री का SQUARE नाइन होता है, सेवन का SQUARE फोर्टी नाइन होता है। मेरे हिसाब से आपको यूनिट प्लेस वाली चीज़ समझ में आने लग गई होगी। एटी सिक्स से कम किसका SQUARE आता है? दो दो पेयर बनाएंगे हम, तो एटी सिक्स से कम किसका SQUARE आता है बेटा? नाइन का SQUARE आता है। अब बात यह कि आंसर नाइन्टी थ्री होगा या नाइन्टी सेवन होगा, तो क्या करना है? नाइन के बाद क्या आता है सर? नाइन के बाद आता है टेन, नाइन टेन ज़ा नाइन्टी। एटी सिक्स क्या है? नाइन्टी से कम है, कम है तो आंसर कौन सा होगा? कम वाला होगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो ninety three is the answer. ये तो अभी छोटे छोटे नंबर के थे, अब हम थोड़े बड़े नंबर के निकालेंगे, ठीक है। देखो बड़े नंबर के भी निकालना क्या है, दो का पेयर बनाया, बाद में जो बना उन सबका एक पेयर बना दिया, ठीक। अब थर्टी सिक्स की बात करें तो लास्ट में सिक्स आ रहा है, ठीक है। तो सिक्स किस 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 में आता है? एक तो फोर किस में आता है, एक सिक्स किस में आता है। बहुत बढ़िया, क्योंकि पता है फोर का SQUARE सिक्सटीन, सिक्स का SQUARE थर्टी सिक्स, तो लास्ट में सिक्स सिक्स फोर या सिक्स में आ सकता है। एक सौ बारह से कम किसका SQUARE होता है? एक सौ बारह से कम SQUARE होता है दस का।
ठीक है, अब 104 या 106 तो 10 के बाद क्या आता है? 11। कितना हो गया? 110। 110 से ज़्यादा है या कम है? 110 से ज़्यादा है। ज़्यादा होगा तो कौन सा ले लेंगे? बड़ा वाला नंबर। तो ये किसका हो गया? 106 का SQUARE हो गया। क्लियर हुआ ये चीज़? चलिए आगे बढ़ते हैं। 38809, देखो ये भी बड़ा नंबर है, लास्ट के दो Digit लिए और इधर के Digit. 9 किस किस में आता है? 3 किस में आता है सर, और 7 किस में आता है। ठीक है, अब 388 से कम किसका SQUARE आता है? तो आपको पता होगा 388 से कम होता है 19 का SQUARE, 361। मैंने इसीलिए बोला था 30 तक के SQUARE याद करना है। तो यहाँ पर क्या आएगा? 19। अब 193 होगा या 197, तो 19 के बाद क्या आता है? 20। मल्टीप्लाई कर लो, 380। 380 से क्या है? ज़्यादा है, ज़्यादा है तो कौन सा होगा? बाद वाला। बाद में क्या है? 7। तो 7 197 इज द आंसर। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं। 45369 करना क्या है? 2 का पेयर, 3 का पेयर। 69 की बात करें अगर अपन, मतलब 9 आ रहा है, 9 किसमें आता है? 3 किसमें आता है और 7 किसमें आता है। 453 से कम किसका SQUARE आता है? सर 453 से कम जो आता है वो आता है हमारा 21 का, क्योंकि हमको पता है 21 का SQUARE क्या होता है? 441। आपको 30 तक के SQUARE याद करने पड़ेंगे अगर आपको इतने सारे squares निकालने हैं तो। छोटे कम से काम हो जाएगा, लेकिन बड़े में जब आप जाओगे तो फिर आपको याद करना पड़ेगा। ठीक है, अब 213 होगा या 217 होगा, क्योंकि इस साइड तो 3 भी हो सकता है, 7 भी हो सकता है। तो अपन किससे चेक करेंगे? 21 का मल्टीप्लाई किसमें करेंगे? 22 में। आंसर कितना आएगा? 462। तो 462 से संख्या कम है या छोटी है? सर कम है। कम है तो कौन सा होगा? छोटा वाला हो जाएगा। 213 is the answer. Next question 94864, दिखने में बड़ा है लेकिन ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। ठीक है, ये होमवर्क का क्वेश्चन है, आपको करना है और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देना है आपको। और साथ ही साथ वीडियो कैसी लगी, ट्रिक कैसी लगी, ये भी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें बगैर ना जाए। साथ में जो नोटिफिकेशन बेल होती है, जो घंटी होती है, उसको दबाएं ताकि हमारे हर वीडियो आप तक पहुंच जाए। वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। रेगुलर मिलते हैं 8 बजे नई ट्रिकों के साथ। Good bye to all.